दोस्तों, आपने कभी सोचा है एक ही nasta बनाएँगे और उसमें momos, spring roll, कचौरी, पकौड़ी सभी का स्वाद मिलेगा? तो कैसे मिलेगा, चलिए मैं बताती हूँ। इसे बनाने के लिए एक बाउल ले लिए हैं और इसमें हम एक कटोरी गेहूँ का आटा डाल रहे हैं। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और एक बार अच्छे से मिला लेते हैं। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के और सेमी सॉफ्ट आटा गूँथ के तैयार कर लेंगे। मैं इस नाश्ते को gehu ke aate se बना रही हूँ। आप चाहे तो मैदा से भी बना सकते हैं या फिर आधा आप गेहूं का आटा ले सकते हैं और आधा इसमें मैदा डाल सकते हैं। तो इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए और बढ़िया से मसल मसल के मैं डो को चिकना कर ली। अब मैं इस डो को साइड में रख देती हूँ और अब हम सब्जी ले लेंगे। तो सब्जी को मैं पहले ही काट के रखी हूँ। सब्जी में पत्ता गोभी, गाजर और शिमला मिर्च है। तो इसमें हम प्याज डाल देते हैं। एक प्याज को मैं लच्छे में काट के रखी थी। प्याज डालने के साथ ही मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक भी डाल ली और ये सब्जी को हम अच्छे से हाथ से मिला लेते हैं। तो इस तरीके से नमक डाल के आप सब्जी को मिला के पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा तो इस सब्जी में पानी छूट जाएगा और सब्जी थोड़ा सा सॉगी हो जाएगा। तो इस तरीके से हम इसे मिला के और ढक के छोड़ देते हैं पाँच मिनट के लिए। अब हम आटा जो गूँथ के रखे थे इसे एक बार फिर से मसल के और चिकना कर लेते हैं और अब हम इसके छोटे-छोटे लोई काट के तैयार कर लेंगे। तो अगर आपको nasta थोड़ा बड़ा बनाना है तो थोड़ा बड़ा लोई काटिए, नहीं तो मीडियम काटिए। तो इस तरीके से मैं मीडियम साइज़ में इसका लोई काट के तैयार कर लेती हूँ और अब मैं इस लोई को चिकना करके रख लेती हूँ। तो इस तरीके से रख लेने से हमारा काम आसान हो जाता है। तो मैं सारे लोई को चिकना कर ली। अब मैं इसे बेल के रख लेती हूँ। तो रोटी जैसा आपको इसे बेल लेना है। इसे हम बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलेंगे और बहुत मोटा भी नहीं रखेंगे। जैसे रोटी बेलते हैं ना, वैसे ही हम इसे बेल के रख लेते हैं। तो कुछ मैं बेल के रख लेती हूँ। तो इस तरीके से मैं थोड़े से बेल के रख ली और अब सब्जी को ढके हुए भी पाँच छः मिनट हो गया है। तो इसमें पानी छूट गया है और सब्जी भी थोड़ा सा सॉगी हो गया है। तो अब हम इसका एक्स्ट्रा पानी जो है इस तरीके से हाथ से निचोड़ते हुए निकाल देंगे। तो सब्जी को हम एक बाउल में रख लेंगे और इसका एक्स्ट्रा पानी निचोड़ के हटा देंगे। तो इस तरीके से हम सारे सब्जी को निचोड़ लिए हैं और एक्स्ट्रा पानी जो निकला है इसे हम हटा देते हैं। अब हम इस सब्जी में थोड़े से बारीक कटा हुआ हरा मिर्च और बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दी, थोड़ा सा चाट मसाला डाल दी और थोड़ा सा ब्लैक पेपर डाल दी। इसमें मैं आधा चम्मच सोया सॉस डाल दी और थोड़ा सा गरम मसाला डाल दी। अब मैं इसमें मैगी मसाला डाल देती हूँ। आप अपने हिसाब से कोई भी मसाला इसमें डाल सकते हैं। सारे मसाले डालने के बाद इसे हम बढ़िया से मिला लेते हैं। आपके घर में जो मसाला हो या आपको जो मसाला का टेस्ट पसंद हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। इसमें आप पाव भाजी का मसाला भी डाल सकते हैं। तो मैगी का मैजिक मसाला मैं डाली हूँ, इसलिए मैं एक्स्ट्रा मसाला नहीं डाली हूँ। अच्छे से मिला लिए हैं। अब हम ये जो रोटी बेल के रखे थे ये एक ले लेते हैं।
और इसके ऊपर दो या तीन चम्मच हम ये सब्ज़ी डाल देंगे। सब्ज़ी डाल के आप इसे बढ़िया से बीच में सेट कर लीजिए। तो इस तरीके से हम बीच में सेट कर लिए हैं और अब हम किनारे पे थोड़ा सा पानी लगा देते हैं और दोनों साइड से किनारा उठाते हुए इस तरीके से बीच में ले आएँगे और साइड से इसे हम उठाते हुए इस तरीके से रोल कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारा रोल बन के तैयार हो गया है और बाकी का रोल भी हम इसी तरीके से बना के रख लेते हैं। एक और मैं बना के बताती हूँ। एक रोटी ले लिए हैं, इसके ऊपर ये जो स्टफिंग बना के रखे हैं इसको हम दो या तीन चम्मच डाल देंगे और अब हम इसे बीच में इस तरीके से अरेंज कर लेंगे और इसके किनारे पे हम थोड़ा सा पानी लगा देते हैं ताकि ये अच्छे से चिपक जाए और इस तरीके से साइड को उठाते हुए बीच में ले आएँगे और अब हम इस कॉर्नर से इसे रोल करते जाएँगे। तो ये देखिए हमारा रोल बन गया है। इसी तरीके से सारे रोल हम बना के रख लेते हैं। तो ये देखिए हमारा रोल बन के तैयार है। तो अब हम इसे स्टीम करेंगे। तो स्टीम करने के लिए इस जाली वाले बर्तन में मैं थोड़ा सा तेल लगा के रखी हूँ ताकि जब स्टीम होके निकले तो ये आसानी से निकल जाए, बर्तन में चिपके नहीं। इसमें हम ये सारे रोल को डाल देंगे और गैस पे मैं पानी गर्म होने के लिए रख दी थी तो पानी में उबाल आने लगा है। इसमें हम ये बर्तन डाल देंगे जाली वाला और इसको ढक देंगे और आठ से दस मिनट के लिए इसे हम स्टीम होने देते हैं। जब तक nasta हमारा स्टीम हो रहा है तब तक हम बाकी का काम भी कर लेते हैं। तो एक बाउल में मैं चार चम्मच मैदा रखी हूँ और इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल दी, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दी। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक पतला स्लरी बना के तैयार कर लेंगे। तो मैं ये स्लरी मैदे से बना रही हूँ, आप आटा से भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से हम बढ़िया से मिला लिए हैं और ये पतला सा स्लरी बन के तैयार है। आठ मिनट के आसपास हो गया है नाश्ते को स्टीम होते हुए, तो इसे हम चेक कर लेंगे। ये देखिए बढ़िया से स्टीम हो गया है। तो इसे हम निकाल लेते हैं और ठंडा होने देंगे। अगर आपको ऐसे ही सर्व करना हो तो गर्मा-गर्म ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत बढ़िया लगेगा खाने में momos जैसा। तो momos की चटनी के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। मैं इसे crispy बनाऊँगी, तो इसके लिए अब मैं थोड़ा सा ब्रेड क्रम्ब रखी हूँ और ये ठंडा हो जाने के बाद इसे हम स्लरी में डिप कर लेंगे और स्लरी में डिप करके इसे हम ब्रेड क्रम्ब में बढ़िया से कोट कर लेते हैं। एक हाथ से हम ये रोल को स्लरी में डिप करके निकालेंगे और दूसरा हाथ हमारा सूखा रहेगा, इससे हम ये ब्रेड क्रम्ब में बढ़िया से इसे कोट कर लेंगे। तो इस तरीके से दोनों हाथ से आप कर लीजिएगा, एक हाथ सूखा रहेगा और एक हाथ गीला रहेगा। इस तरीके से निकाल लेंगे। तो सारे नाश्ते को हम पहले स्लरी में डिप करके निकाल लेंगे और फिर इसे ब्रेड क्रम्ब में कोट कर लेंगे। इस तरीके से करने से ब्रेड क्रम्ब गीला नहीं पड़ेगा। तो इसी तरीके से हम सारे नाश्ते को बना के रख लेते हैं।
gehu ke aate का एकदम नया और यूनिक nasta है दोस्तों, आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सभी को ये बहुत पसंद आएगा। तो इस तरीके से हम nasta को ब्रेड क्रम में कोट करके रख लिए हैं और अब हम इसे सेलो फ्राई करेंगे। तो तेल मैं पैन में गर्म होने के लिए रख दी थी, ये तेल थोड़ा सा गर्म हो गया है तो अब मैं इसमें एक एक करके ये nasta को डाल देती हूँ। तो एक बैच में जितना इस पैन में आ जाएगा उतना हम डाल देंगे और इसे नीचे की साइड से फ्राई होने देंगे। जब इस पे बढ़िया सा गोल्डन कलर आ जाए नीचे की साइड से, तब आप इसे पलट दीजिए और हर तरफ से उलट पलट के बढ़िया से इसे crispy होने तक फ्राई कर लीजिए। इसे फ्राई करने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तीन से चार मिनट में ये फ्राई हो जाता है। तो हर तरफ से उलट पलट के अच्छे से crispy और गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई कर लेते हैं।
आप इस नाश्ते को बच्चे का बर्थडे पार्टी हो या किटी पार्टी हो या घर में कोई भी छोटी मोटी पार्टी हो, बना के और starters के तौर पे इसे सर्व कर सकते हैं। सभी को ये बहुत पसंद आएगा। तो मैं इसे हर तरफ से उलट पलट के बढ़िया से crispy होने तक फ्राई कर ली और ये बढ़िया से crispy हो गया है तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है, उतना ही बढ़िया ये खाने में भी है। एक ही nasta में आपको spring roll, momos, कचौरी, पकौड़ी, fry momos सभी का टेस्ट आएगा। तो इस तरीके से मैं इसे निकाल ली और दूसरे बैच का भी फ्राई होने के लिए डाल दी। सारे नाश्ते को मैं इस तरीके से फ्राई करके निकाल ली और आप देख पा रहे हैं बहुत बढ़िया हमारा nasta बना है। तो इस तरीके से आप लोग एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, एकदम नया और यूनिक recipe है, आप सभी को ये बहुत पसंद आएगा। तो इसे आप टमाटो केचप के साथ या momos चटनी के साथ या हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये nasta बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आता है और इसका ख़ास बात यही है कि आप इसे स्टीम करके भी सर्व कर सकते हैं और इस तरीके से crispy बना के भी सर्व कर सकते हैं। तो आपको जैसे पसंद हो वैसे आप बना के सर्व कर सकते हैं। और ये देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है। एकदम गर्मा गर्म crispy nasta हमारा बनके तैयार है gehu ke aate se.